नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल Learning Empire पर मेरी जानी अनु के साथ। And as you well can see on your screen, आज का हमारा टॉपिक है FabiFlu. हुआ क्या है दोस्तों कि भारत में पहली बार कोरोना वायरस के ट्रीटमेंट के लिए एक ऐसी दवाई बनी है जो ओरल मेडिसिन के रूप में काम करेगी और इसको डीजीसीआई की तरफ से अप्रूवल मिल गया है। ये जो दवाई है, ये जो ड्रग है, इसका नाम है Favipiravir, लेकिन ये शॉप्स में जो है आपको FabiFlu के नाम से मिलेगी। तो ये क्या है दवाई, इसके बारे में और ज़्यादा जानते हैं। So without any further delay let's start. और बात करते हैं कंपनी की। तो दोस्तों Glenmark फार्मास्यूटिकल ये एक ऐसी कंपनी है जिसने इस दवाई का निर्माण किया है और ये दवाई जो है भारत की पहली ऐसी दवाई बनी है जो कोरोना वायरस के ट्रीटमेंट के लिए ओरल मेडिसिन के रूप में काम करेगी। और इस दवाई को बनाने वाली Glenmark जो है वो भारत की पहली कंपनी बन गई है। यदि इसके अप्रूवल की बात करें तो इसका अप्रूवल डीजीसीआई की तरफ से इमरजेंसी कैटेगरी में दिया गया है। अब इमरजेंसी कैटेगरी में यदि किसी ड्रग को अप्रूवल मिलता है तो इसका मतलब ये है कि किसी भी पेशेंट को यदि वो डोज देनी है तो उस पेशेंट से पहले अंडरटेकिंग ली जाएगी, उसी के बाद उसको वो डोज दी जाएगी। तो अब बात करते हैं कौन से पेशेंट्स की हम बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं ऐसे पेशेंट्स की जिनमें माइल्ड से मॉडरेट सिम्टम्स हैं, यानी कि ऐसे पेशेंट्स जिनमें सीवियर सिम्टम्स कोरोना वायरस के नहीं हैं, उन पेशेंट्स को ये दवा दी जा सकती है। ऐसे पेशेंट्स आप सभी को पता होगा दोस्तों कि कोविड नाइन्टीन के 70 से 80% ऐसे पेशेंट हैं जिनमें माइल्ड से मॉडरेट सिम्टम्स हैं। तो सिर्फ 20% या 30% ही ऐसे पेशेंट्स हैं जिनमें सीवियर इलनेस हमें देख, देखने को मिल रही है। ये जो माइल्ड से मॉडरेट सिम्टम वाले पेशेंट हैं दोस्तों, इनको हॉस्पिटल में एडमिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये जो दवाई है ये इस तरीके से काम करेगी कि ये जो पेशेंट है ये माइल्ड से मॉडरेट ही रहे या इससे नीचे चले जाए, ऐसी नौबत ना आए कि इनको हॉस्पिटलाइज कराने की ज़रूरत पड़े। दूसरी बात यह है दोस्तों कि ये जो पेशेंट है ये कोमॉर्बिड कैटेगरी में भी ये दवा ले सकते हैं। कोमॉर्बिड कंडीशन कौन सी होती है? वे कंडीशन जब मान लीजिए किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है या हार्ट डिसीजेज है और यदि इनके साथ किसी व्यक्ति को कोरोना वायरस से भी खतरा हो जाता है, यानी कि उसको अफेक्ट हो जाता है, कोविड नाइन्टीन हो जाता है, तो यदि उस व्यक्ति में माइल्ड से मॉडरेट सिम्टम्स हैं तो उस व्यक्ति को भी Favipiravir दी जा सकती है। अब अगर इसकी डोज की बात करें तो डोज दो है दो, जो दोस्तों इसको अलग-अलग तरीके से दी जाएगी। पहला तरीका ये है कि पहले दिन में ये डोज जो है 1800 mg की गोलियां दिन में दो बार दी जाएंगी, यानी कि 200 mg की गोलियां सुबह के समय में और इसी तरीके से 200 mg की टैबलेट्स जो हैं 9 टैबलेट्स शाम के समय में दी जाएंगी। और अगर दूसरे दिन से चौदहवें दिन तक क्या होगा कि 800 mg की डोज जो है ट्वाइस अ डे दी जाएंगी।
जिसमें से 200 mg की चार टैबलेट्स मॉर्निंग में दी जाएंगी, जबकि 200 mg की चार टैबलेट्स इवनिंग में दी जाएगी। तो इस तरीके से इन डोजेस को कंट्रोल किया जाएगा। और दोस्तों ये जिन लोगों को दी जाएगी उनका एज ग्रुप होगा 18 से 75 वर्ष। ये जो दवाई है, ये जो मेडिसिन है, ये एक 200 mg की मेडिसिन की कॉस्ट एक सौ तीन रुपये रखी गई है और इसके पूरे पैकेट की कॉस्ट जो है, जिसमें चौंतीस मेडिसिन आपको देखने को मिलेगी, वो उसकी कॉस्ट जो है पैंतीस सौ रुपये रखी गई है। As I have already told you कि ये दवाई सिर्फ और सिर्फ मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी। Favipiravir को कैसे बनाया गया है दोस्तों? जापान की एक कंपनी है फ्यूजी फिल्म कॉरपोरेशन, इसकी एक सब्सिडियरी है फ्यूजी फिल्म टोयामा। इस कंपनी ने एविगन बनाई है, ये भी एक एंटीवायरल ड्रग ही है। एविगन की तर्ज पर इसका जेनरिक वर्जन तैयार किया गया है जिसका नाम Favipiravir रखा गया है। मोस्ट प्रोबेबली उम्मीद ये जताई जा रही है कि इस हफ्ते के अंत तक जो है ये दवाई भारत में उपलब्ध होगी और पहले महीने में बयासी हज़ार पाँच सौ पेशेंट्स को ये दवाई मुहैया भी करवा दी जाएगी। फिलहाल दोस्तों इस ड्रग का जो है क्लिनिकल ट्रायल चल रहा है, दो ट्रायल सक्सेसफुल हो गए हैं और लास्ट एक ट्रायल बचा है, सिर्फ और सिर्फ तीसरा फेज बचा है इसके क्लिनिकल ट्रायल का। यदि ये भी सक्सेसफुल हो जाता है तो इंडियन मार्केट में पहली ऐसी ड्रग बन जाएगी जो कोरोना वायरस की ओरल मेडिसिन के रूप में सामने आएगी। तो अब इसकी और बात करते हैं तो दोस्तों Favipiravir जो है इसको स्ट्रॉन्ग क्लिनिकल एविडेंस के द्वारा बैक किया जा रहा है। इसके अभी तक जितने भी क्लिनिकल ट्रायल हुए हैं उसमें ये बात निकल के सामने आई है कि 20 प्लस का जो एज ग्रुप है, जब उन लोगों को कोरोना वायरस के संक्रमण के दौरान ये दवा दी गई तो इसमें ये पता चला कि इस दवा ने सीधे टारगेट किया वायरस के आरएनए स्पेक्ट्रम को, जिस वजह से जो वायरस है वो ज़्यादा टाइम तक उस व्यक्ति की बॉडी में नहीं सस्टेन कर पाया। और फाइनली हम ये देखते हैं कि व्यक्ति जो है अच्छे जल्दी से स्वस्थ हो सका। तो it has been used, इस तरीके की जो दवाई है दोस्तों वो रशिया में, जापान में और चाइना में कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल की गई है और बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल अभी तक ये साबित हुई है। तो अब हम बात करते हैं Glenmark की। Glenmark जो है दोस्तों दो अलग अलग जगहों पे इस दवा का प्रोडक्शन कर रही है। पहला जो इसका प्लांट है वो है अंकलेश्वर प्लांट। यहाँ पे इस दवाई के लिए सिर्फ ये इंग्रेडिएंट्स तैयार किए जा रहे हैं, फिर इन इंग्रेडिएंट्स को लाके बादी प्लांट में इकट्ठा कर दिया जाता है जहाँ पे इस दवाई का निर्माण किया जाता है। ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है दोस्तों कि इस हफ्ते के अंत तक ये दवाई जो है इंडिया में मौजूद होगी। अब अगर इस ड्रग की बात करें तो ये ड्रग क्यों ज़रूरी है दोस्तों? ये ड्रग इंश्योर करेगी कि कोई भी पेशेंट है वो जल्दी से जल्दी रिकवर कर जाए और ऐसी नौबत ना आए कि इस पेशेंट को हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत पड़े। दूसरी बात यह है कि इस ड्रग ने रिडक्शन शो किया है वायरल लोड में, फास्ट फीवर रिजोल्यूशन किया है और इसी के साथ ही क्लिनिकल रिकवरी भी इसके द्वारा फास्टली की गई है।
इंडिया का जो ये ड्रग है, ये जो FabiFlu के नाम से बिकेगा, ये जो ड्रग है दोस्तों रिटेल केमिस्ट आउटलेट्स पे भी मिल सकता है और दूसरा ये हॉस्पिटल्स में भी मिल सकता है, तो कहीं पे भी ये मिल सकता है। तो I hope दोस्तों आज के सेशन से आपको कुछ ना कुछ जानने को मिला होगा। अगर हाँ तो do like, share and subscribe our channel and press the bell icon for more updates. Most importantly stay home, stay safe, God bless you all. जय हिंद।